नमस्कार दोस्तों, आप सभी का students life blogs YouTube channel पे स्वागत है। My dear friend, सपने देखना बहुत अच्छी बात है और उस सपने को देखने के लिए लक्ष्य का स्पष्ट होना बहुत ही ज़रूरी है और उसके लिए एक योजना का होना भी बहुत ही ज़रूरी है। आपका लक्ष्य कुछ भी हो सकता है, एक गाड़ी खरीदना, एक घर बनाना, अच्छी नौकरी को पाना, ढाई लाख रुपए पर मंथ कमाना, कुछ भी हो सकता है। यदि आप जो भी लक्ष्य देखते हैं, जो भी सपने देखते हैं, उसे लिखना और उसके लिए एक स्पष्ट योजना बनाना बहुत ही ज़रूरी है। तो पहला रूल यह कहता है कि आपके पास एक स्पष्ट योजना होना चाहिए और वह भी मापने योग्य होना चाहिए। यदि आप एक स्पष्ट लक्ष्य लिखते हैं और उसे मापते हैं तो आप उस लक्ष्य को आसानी से पा जाते हैं। जैसे कि उदाहरण से समझिए, मुझे एक किताब लिखना है और मैं इस किताब को 200 पेज का एक किताब लिखूंगा और पूरे छः महीने में लिखूंगा। इसका मतलब यह हुआ कि मेरे पास एक स्पष्ट लक्ष्य है और समय सीमा है। लक्ष्य क्या है? 200 पेज का एक किताब लिखना है और समय सीमा क्या है? छः महीना है। तो इस किताब को हम बहुत ही अच्छे तरीके से लिख पाऊँगा और मेरे पास एक स्पष्ट दिशा और समय सीमा भी है जो हमारे, जो हमें किताब को लिखने में क्या करता है, लक्ष्य तक पहुंचने में मदद करेगा। यदि इसके विपरीत हम यह कह दें कि 10 दिन में 200 पेज का एक किताब लिखेंगे, जो अर्थात असंभव सा दिख रहा है, संभव है लेकिन असंभव सा दिख रहा है, और उस किताब को हम अच्छे तरीके से नहीं लिख पाएंगे। दूसरा है, लक्ष्य को छोटे-छोटे हिस्सों में बांटें। जब आप बड़े लक्ष्य की ओर चलते हैं तो उस लक्ष्य को पाने के लिए आपको छोटे-छोटे हिस्सों में बांट देना चाहिए, जिससे कि यह काम आपको बहुत ही आसान लगे और आप अंदर से ऊर्जा बनाए रखें। उदाहरण के लिए हम मानते हैं कि यदि आपका लक्ष्य एक साल में बारह किताब पढ़ने का है, इसका मतलब यह हुआ कि हर महीने मुझे एक किताब पढ़ना है और यह लक्ष्य बहुत ही आसान हो गया है। इसके तुलना में कि हमें बारह किताबें एक महीने में पढ़ना है। मान के चलिए हम किताब को पढ़ भी लेते हैं तो इस किताब को उतनी अच्छी तरीके से नहीं समझ पाएंगे जितना कि हम एक महीना में एक किताब को पढ़ पाते हैं। तो यह कदम क्या हुआ कि जब हम लक्ष्य की ओर बढ़ते हैं, बड़े लक्ष्य की ओर, तो हमें छोटे-छोटे कदम क्या करना चाहिए, रखना चाहिए और अपने लक्ष्य की ओर बढ़ना चाहिए। प्राथमिकताएं तय करें।
इसका मतलब यह हुआ कि हमारे पास दिन में 24 घंटे होते हैं और जब हम किसी लक्ष्य की ओर बढ़ते हैं तो हमें यह सोचना चाहिए कि समय को कैसे अच्छे तरीके से यूज कर सके और दिन में हमें यह देखना है कि कौन सा काम हमारे लिए महत्वपूर्ण है और कौन सा काम हमारे लिए महत्वपूर्ण नहीं है। तो सबसे पहले यदि आप इस प्रकार से डिवाइड करते हैं, जो भी आपका महत्वपूर्ण काम है उस काम को आपको पहला करना चाहिए, जो काम महत्वपूर्ण नहीं है उस काम को आपको बाद में करना चाहिए, जिससे कि आप अपने लक्ष्य की ओर पहुंच सकें। बहुत से ऐसे लोग होते हैं जो पहले जो महत्वपूर्ण काम होती है उसे छोड़ देते हैं, जो बाकी काम होते हैं उसे पूरा कर देते हैं और पूरा का पूरा टाइम बिना कुछ किए रह जाते हैं और उनका दिन बर्बाद हो जाता है और फिर वह लक्ष्य तक नहीं पहुंच पाते हैं। चौथा नियम यह कहता है कि समय का सही उपयोग करें। आपने सुना होगा कि टाइम is Money, समय ही धन है और इसे बचाना आपका क्या है, कर्तव्य है। अपने दिन को इस प्रकार से बांटें कि समय आपका बर्बाद ना होकर आपकी क्या हो, कामों में लगा रहे और आपकी जो ऊर्जा है, जो आप प्रयास कर रहे हैं, वह सही दिशा में चला जाए। इसके लिए दोस्तों आप इस प्रकार से टेक्निक लगा सकते हैं कि जब भी आप कोई काम कर रहे हैं या किताब लिख रहे हैं या फिर किताब पढ़ रहे हैं तो आपको 25 मिनट या 50 मिनट का टाइम सेट करना है। उस टाइम टेबल में आपको यह करना है कि 5 मिनट का आप ब्रेक ले सकते हैं। यदि आप 25 मिनट का टाइम सेट करते हैं कि मुझे 25 मिनट किताब पढ़ना है तो 5 मिनट का टाइम ब्रेक ले सकते हैं और मुझे 50 मिनट किताबें पढ़ना है तो आप 10 मिनट का ब्रेक ले सकते हैं। इससे यह होगा कि आपकी उत्पादक आप उस दिशा में आगे बढ़ते रहेंगे और आप बोरियत होने से क्या होंगे, बचेंगे। टेक्निक नंबर 5, अपने प्रगति का मूल्यांकन करें। यह बहुत ज़रूरी है। जब भी आप किसी काम को करते हैं उसमें जब अपने लक्ष्य की ओर बढ़ते हैं तो आप जो काम कर रहे हैं उसका मूल्यांकन करना बहुत ही ज़रूरी है। इससे यह फ़ायदा होगा कि आप सही दिशा में जा रहे हैं या फिर नहीं जा रहे हैं। यदि आप नहीं जा रहे हैं तो इस दिशा में क्या करना है, रणनीति में बदलाव करने की क्या है, ज़रूरत है। और इसके लिए आप हर सप्ताह हर महीने अपने लक्ष्य के बारे में समीक्षा करते रहें और ख़ुद को देखें कि हम किस दिशा में हैं। और सफलताओं की छोटी-छोटी जब भी आप सफलता पाते हैं तो उस सफलताओं का जश्न मनाने का मौका ज़रूर रखें। टेक्निक नंबर 6, समय समय पर प्रेरणा प्राप्त करें।
जिस भी आप लक्ष्य को देखते हैं, लिखते हैं या सपने को देखते हैं, उसे आपने किसी न किसी व्यक्ति से प्रेरणा ली होगी या किसी न किसी जगह से आपको प्रेरणा मिली होगी। उसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है, उस व्यक्ति से जाके मिले, किताबें पढ़ें, पॉडकास्ट सुने, जो भी हो सके उस काम को आप करें और अपने प्रति जो जोश है उसे बनाए रखें। टेक्निक नंबर सात, लचीलापन बनाए रखें। जीवन में कई बार चीज़ें हमारी योजना के अनुसार नहीं होती है। ऐसे में लचीला रहना और बदलती परिस्थिति के अनुसार खुद को ढालना बहुत महत्वपूर्ण है। अपने लक्ष्य की ओर बढ़ते समय अगर कोई बाधा आती है तो निराश मत होना, अपने रणनीति में बदले और आगे बढ़ते रहें। सारांश, टेक्निक नंबर वन, स्पष्ट और मापने योग्य लक्ष्य सेट करें। दो, लक्ष्य को छोटे छोटे हिस्सों में बांटें। तीसरा, प्राथमिकताएं तय करें। चौथा, समय का सही उपयोग करें। पांचवा, अपनी प्रगति का मूल्यांकन करें। छठा, समय समय पर प्रेरणा प्राप्त करें। और सातवां, लचीलापन बनाए रखें। आशा है कि यह वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा। प्लीज़ वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।